हाँ तो हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, बहनों और मेरे बड़ों, सभी को मेरा वेलकम है। देखिए यहाँ पे हम जानने वाले हैं क्लास सिक्स, हम आपका टाइम बर्बाद नहीं करेंगे, ज़्यादा काम की बात करेंगे। क्लास सिक्स का मैं आज आपका कंटेंट दे रहा हूँ, ठीक ना, हिस्ट्री का, कि आपको क्या-क्या पढ़ना है। देखिए हिंदी मीडियम का मैं शुरू से ही सपोर्ट में रहा हूँ और आगे भी रहता हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं अंग्रेजी मीडियम का विरोध में हूँ, ठीक ना, इसका मतलब ये भी नहीं। देखिए पहला आपका चैप्टर क्या आता है, आइए जानते हैं। पहला चैप्टर आता है कब, हिस्ट्री में class six, class six history, ठीक, इतिहास। देखिए पहला आपको क्या पढ़ना पड़ेगा, कब, क्या, कब, कहाँ और कैसे, यानी कि ये घटनाएँ क्या हुआ था, कब हुआ था, कहाँ हुआ था, कैसे हुआ था, सारा कुछ जानेंगे। उसके बाद दूसरा क्या आता है, आखेट खाद्य संग्रह क्या होता है, आखेट और खाद्य संग्रह क्या होता है, से भोजन उत्पादन तक, यानी कि आखेट और खाद्य संग्रह क्या होता था, उससे भोजन कैसे प्राप्त करते थे, इस चैप्टर में आपको सारा कुछ डिटेल में जानने को मिलेगा। तीसरा क्या है कि आरंभिक नगर, जो शुरू में बने थे शहर, वे किस प्रकार के थे, आरंभिक नगर कैसे थे, उनको किसने बनाया, कैसे मनुष्यों ने बनाया, कैसे विकास हुआ, इन सब के बारे में हम थर्ड चैप्टर में जानेंगे। चौथा क्या है, चौथा पार्ट तो है क्या बताती है हमें किताबें और कब्रें, कब्र और किताब से हमें क्या जानकारी मिलती है, इनके बारे में हम चैप्टर फोर में जानेंगे। चैप्टर फाइव क्या है, देखिए चैप्टर फाइव बताता है हमें कि राज, राज्य यानी कि स्टेट, राजा और प्राचीन गणराज्य किस प्रकार के थे, उनके राज्य किस प्रकार संचालित होते थे, किस प्रकार जीवन जीते थे, इनके बारे में हम जानेंगे। छठा में क्या जानना है आपको, एकदम आसानी से समझेंगे, बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी, इसकी मैं गारंटी लेता हूँ। देखिए नए प्रश्न पर विचार कीजिए, आपको यहाँ पे विचार करना होगा, नए, नए प्रश्न नए विचार, यानी कि उनके जो प्राचीन काल में थे, पूरा का पूरा प्राचीन इतिहास ही है क्लास सिक्स में, ठीक ना। प्राचीन काल में नए विचार किस प्रकार आया करते थे और नए प्रश्नों का खोज किस प्रकार हुआ, इनके बारे में जानेंगे। चैप्टर सेवन में आपका क्या है, देखिए अशोक, जो सम्राट अशोक थे, एक अनोखा सम्राट जिसने युद्ध का त्याग किया था और बाद में बौद्ध धर्म ले लिया था, तो उनके बारे में आपको पूरा का पूरा कहानी जानना होगा, पूरा एकदम लगेगा कि हम एकदम पिक्चर चल रहा है मेरे दिमाग में, उस प्रकार का स्टोरी हम जानेंगे। एट नंबर में क्या है, खुशहाल गांव और समृद्ध शहर, खुशहाल गांव और समृद्ध शहरों की कहानियां पढ़ेंगे हम इसमें, ठीक ना, एकदम स्टोरी पढ़ेंगे, लगेगा कि हाँ फिल्म ही चल रहा है। नाइन नंबर क्या है, व्यापारी, राजा और तीर्थ यात्रा, तीर्थयात्री हैं, ठीक ना, व्यापारी, राजा और तीर्थयात्री, इनकी जीवन किस प्रकार था, ये किस प्रकार यात्रा करते थे। उसके बाद हमारा टेन आता है, अध्याय दस, नए साम्राज्य और राज्य, नए साम्राज्यों का विकास किस प्रकार हुआ, नए राज्यों का विकास किस प्रकार हुआ, सारा कुछ जानेंगे। और अंत में आता है इमारतें, इमारतें मतलब कि हम बोल सकते हैं खंडहर, ठीक ना, मूर्तियाँ, चित्र और किताबें, इनके बारे में डिटेल में जानकारी जानेंगे और फेमस चित्रों के बारे में। अब देखिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसका इंग्लिश कर दिया हूँ। देखिए पहला चैप्टर क्या है, what when where and how, ठीक ना। दूसरा क्या है, फूड फ्रॉम फूड कलेक्शन, यानी कि जो खाना हम बताए थे आपको ऊपर में, सब उसी का इंग्लिश में ट्रांसलेट कर दिया। आप चाहे तो इसका इंग्लिश भी नोट कर सकते हैं। तीसरा देखिए आपका सिटी के बारे में है, ठीक ना। सारा कुछ मैंने आपको दे दिया है, अगर आप चाहें तो इसे भी नोट कर सकते हैं। और हम नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ स्टार्ट करने वाले हैं, तो तब तक के लिए बाय। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए ना तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ पे जब भी वीडियो लाता हूँ तो पूरे हृदय से बात करता हूँ, पूरे अंदर की आवाज़ से बात करता हूँ, और जो भी होता है मैं समझाता हूँ, बातों को समझाने की कोशिश करता हूँ, रटाने की नहीं। तो थैंक यू। और अंत में मैं आपको एक मोटिवेशनल स्पीच दूंगा एक फ़ोटो के तौर पे, तो उसे भी देखिएगा। तो तब तक के लिए बाय, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। आप पढ़िए और अपने हक के लिए लड़िए। धन्यवाद।